भारत मता की जई स्रीराम आज प्रजासंग्राम यातरा का जो सेकंड फेस तिलंगाना के हिंदु वीरों के ओर से जो सफल हुआ है आज इसका समापन कारिकरम है और इस समापन कारिकरम में मंच पर जितने भी जो अधिकारिकरण उपसीद है और यहाँ पर जितने भी जो मेरे रामभक्त पदारे हैं उनको मैं रिदे से प्रडाम करता हूँ दन्यवाद पकड़ करता हूँ आज इतनी बड़ी संक्या को देखकर इतनी बड़ी संक्या को देखकर आज मुझे यह मैसूस हो रहा है कि आने वाले समय में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार तिलंगाना में आप सब के आश्रवास से बनने वाली है यहाँ पर उपसी सभी रामभक्तों से भारतिय जन्ता पार्टी कारेकरतों से निवेदन करना चाहूँगा कि हमें बंडी संजे जी की ताख़द बनकर हमें आने वाले समय में आगे बढ़ना है अब ये राम भक्तों की ताख़द को कोई नहीं रोख सकता आने वाले समय में भारते जंता पाटी की सरकार 200% ते लंगाने में बनने वाली है मेरे भाईो और आने वाले समय में जैसे मंच पर उपस सभी लोगों ने कहा है के KCR की खबर अब खुदने वाली है आज KCR हो या KTR हो ये लोग कहते हैं के तिलंगाना को हम बंगारू तिलंगाना बनाएंगे अरे कहां का बंगारू तिलंगाना बना तुम बाप बेटे मिलकर करप्शन तलंगना बना दिये तुम लोग मिलकर आज तुमारे करप्शन को खोदने के लिए आज अमिशा पदा रहे तलंगना राज्ज में और सबा को संबोधित करेंगे कारेकर्टाओं का धर्शन करेंगे यहाँ पर उपसित सभी कारेकर्टाओं से निवेदन है कि आप आपको कमर कस्णी है आने वाला समय युद्ध का समय है बिगुल बच्चुका है आने वाले समय में हर वो कारेकर्टा अपनी अपनी विधान सबा में यहाँ पर भारते जनता पार्टी जीत रही है Candid जीत रहा है ETRS वालो भागो हमारी विधान सबा में अब हमारा राज जाने वाला है हिंदु राज जाने वाला है तेलंगा ना में तुमारा निजाम का राज अब चलने वाला नहीं है आज मुख्य मंत्री जो है अपने आपको आटवा निजाम समझते है तो वह मुख्य मंत्री को कहना चाहूंगा कि सात्वे निजाम को जुकाने वाले सरदार वल्ला भाई पटेल और आटवा निजाम जो मुख्य मंत्री है इसको जुकाने वाले जो सर्दार वल्ला भाई पटेल जी का जो रूप लेकर जो हमारे अमिशा जी पदा रहे हैं ये आटवे निजाम केशियार को जुकाएंगे भी और तेलंगाना से भगाएंगे भी आज मंच पर भोष सारे अधिकारी गणु पसीदे मेरे भाईयो समय कम दिया गया है सभी को बात करना है मैं कम समय में बात करूँगा लेकिन एक ये एक बात करूँगा आप सब का ये संकल्प है कि भारत देश अखंडिन्दु रास्ट बने साथी साथ तेलंगाना में जो हिं है इन को भगाना है आप सब का सपना पूर्ण होने वाला है क्योंकि तिलंगाना में भगआ रा जाने वाला है और ये अकबर दिनोविसी हो या असदिनोविसी हो ये दोनों छोटे सालों को तेलंगाना से भार भगाना है अरे वोल्ट सीटी के मुसलमानों का तो तुमने कभी भला नहीं किया महरास्टा जाते हो और अंगाजेब की समादी पर फूल चड़ाते हो याद रखो ये अकबर दिन याद रख जिस प्रकार से छत्रपती शिवाजी महराज ने और अंगाजेब को पानी पिलाया था उसी प्रकार से उसके वंशकों को भी पानी पिला पिला के मारेंगे और आने वाले समय में आप सब लोग देखींगे के तिलंगाना में सिर्फ हिंदुर राज रहेगा हिंदुर राश रहेगा बोला भारत मता की भारत मता की जैस्री राम